हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं Samsung mobile में camera warning failed problem को solve kaise kiya jata है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो हमारे पास Samsung का mobile है और जैसे ही दोस्तों मैं इसमें कैमरा ओपन करता हूं तो इस प्रकार की problem देखने को मिलती है और जैसे ही ओके कर देता हूं तो दोस्तों होम स्क्रीन पे दोबारा से आ जाता है। तो ये problem आप कैसे solve करोगे दोस्तों, एक मिनट के अंदर इस problem को आप solve कर सकते हो बड़ी ही आसान तरीके से। तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूं कैसे इस problem का समाधान किया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारे पास Samsung का mobile, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो। तो दोस्तों video स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा किस प्रकार की problem आप लोगों के सामने होती होगी। कैमरा जैसे ही ओपन आप करते होंगे तो यहाँ पर वार्निंग लिखा होता होगा और नीचे लिखा होता है कैमरा फेल्ड। तो इसी problem का समाधान इस video में होने वाला है। दोस्तों ये video दो से तीन मिनट का ज़रूर हो जाएगा, मगर आपने अगर इस video को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लिया तो दोस्तों मैं गारंटी लेता हूं आपको यूट्यूब पर दूसरा video देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सेटिंग आप लोगों को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए एप्लीकेशन का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन के ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए पहले नंबर पे एप्लीकेशन मैनेजर का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। हो सकता है आपके mobile में कहीं और हो, जहाँ पर ये ऑप्शन आप लोगों के mobile में मिल जाए उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर सारी एप्लीकेशन आ जाएंगी, जितनी भी एप्लीकेशन आप लोगों के mobile में इंस्टॉल हैं। तो दोस्तों आप लोगों को करना क्या है, कैमरा ढूंढ लेना है कहाँ पर है। तो हमारे में यहाँ पर रहा, तो दोस्तों इस पे आप लोगों को दोस्तों क्लिक कर देना है जहां पर आप लोगों को कैमरा का ऑप्शन मिल जाए। क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस शो होगा आप लोगों के सामने। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को करना क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों देखिए स्टोरेज का दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पहले नंबर पे, इस पे आप लोगों को दोस्तों क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस होगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए क्लियर डाटा का दोस्तों ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद डिलीट का ऑप्शन आएगा, डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। इसे आप टेंशन मत लीजिए, आपके फ़ोटो और video कुछ भी डिलीट नहीं होंगे। इतना सब कुछ करने के बाद दोस्तों आप लोगों को बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को एक और काम कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपका कैमरा हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। तो ये दोस्तों जो पावर वाली बटन दिख रही है इसको आप लोगों को दबा के रखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए रीस्टार्ट का दोस्तों ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोबारा से ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो दोस्तों ये आपका mobile स्विच ऑफ हो जाएगा। उसके बाद ऑटोमेटिक दोस्तों आपका mobile ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो है अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कैमरा वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। लॉक मैंने खोला, उसके बाद दोस्तों ये देखिए कैमरा रहा और जैसे ही दोस्तों मैं कैमरा पे क्लिक करूंगा दोस्तों तुरंत कैमरा वर्क करने लगेगा। जैसे ही दोस्तों देखिए क्लिक किया, कैमरा दोस्तों देखिए वर्क कर रहा है, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो। मैं हाथ नीचे करके दिखा देता हूँ, यहाँ पर देखिए कैमरा पूरी तरह से वर्क कर रहा है। तो इस problem का समाधान आप कर सकते हैं चुटकियों में।